नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। आज की इस video में हम लोग बात करेंगे कि हम अपने बच्चों का दर्द कैसे दूर कर सकते हैं, उनको सहला के कैसे दूर कर सकते हैं। देखिए क्या होता है ना कि अगर आप अपने बच्चे को कुछ दिक्कत है और उसको कुछ पेन हो रहा है तो आप सिर्फ यही नहीं कि उसको मेडिसिन दे दें और वो ठीक हो जाए। अब छोटे-छोटे जो बच्चे होते हैं, जो एकदम जीरो से थ्री मंथ तक, तक के बच्चे होते हैं, उनका दर्द आप कैसे ठीक करेंगे? मानते हैं उन्हें मेडिसिन देते हैं, दे सकते हैं, लेकिन उनको हमारी भी कुछ ज़रूरत होती है, अपनी माँ की। तो कैसे कर सकते हैं, आइए इस video में हम लोग जानते हैं। लेकिन उससे पहले अगर आपको ये video useful लगे तो प्लीज़ इस video को लाइक ज़रूर कीजिएगा। देखिए क्या होता है, जो छोटे बच्चे होते हैं और जो शिशु होते हैं, उनका, उनको जो हम ह-, अपने अपने हल्के हाथों से सहलाते हैं, मान लीजिए उनके सर में कहीं दर्द है या कहीं पे भी उनको पेन है, हाथ में या कहीं पे भी, तो उनको, अ, सर पे जब हम सहलाते हैं तो उनको उनकी ना सिर्फ गर्माहट मिलती है बल्कि उनके दर्द, उनको दर्द में भी उनको काफ़ी राहत मिलती है। अगर आपका बच्चा वन ईयर से बड़ा है या टू ईयर का है तो आपका बच्चा अगर बा-, आपकी बात समझता है तो आप उससे नॉर्मली बात भी कर सकते हैं, पो-, पोलाइटली प्यारी प्यारी बातें कीजिए और उसको जहाँ पेन है वहाँ तो सहलाइए, लेकिन सर पे भी सहलाने से उसको काफ़ी राहत मिलती है। देखिए क्या होता है, अगर आप अपने बच्चे को नॉर्मली प्यार अपने हाथों से सर पे सहलाएंगे तो उसको काफ़ी राहत मिलेगी। हर चीज़ की दवा सिर्फ मेडिसिन, हर चीज़ की जो इलाज है वो सिर्फ मेडिसिन नहीं होता है। और ये वर्क कैसे करता है, देखिए मैं आपको बताती हूँ। अ, मस्तिष्क का वह भाग जिसके कारण हमें दर्द महसूस होता है, तो त्वचा पे सहलाने से बच्चे को, बच्चे के उस हिस्से में जो होता है सक्रियता कम हो जाती है। जैसे सर पे हम अपने जहाँ पे हमें सोचने की क्षमता होती है, जहाँ पे हम ज़्यादा दर्द को महसूस करते हैं अपने मस्तिष्क के उस भाग में, अगर आप अपने मस्त-, बच्चे के उस हिस्से को आराम आराम से प्यार से सहलाएंगे तो उस जगह उसके सोचने की क्षमता कम होने लगती है और वो अपने दर्द में काफ़ी राहत महसूस करता है। तो इससे आप अपने बच्चे के दर्द को बहुत हद तक कम कर सकते हैं, है ना। तो अगर आपको ये video अच्छा लगा है, ये इन्फो-, इन्फॉर्मेशन आपके लिए useful रही है, तो प्लीज़ इस video को लाइक कीजिएगा। इस video से अगर कोई रिलेटेड क्वेश्चंस हैं तो नीचे कमेंट में हमें सब्स-, कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा। और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो इस video, तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। मिलते हैं अगली video में, तब तक के लिए नमस्कार।